असलाम अलेकुम एन वेलकुम टू टेक्निकल टीवी यूट्यूब चैनल नाजरीन आज के वीडियो हमारी वेबसाइट मेकिंग ट्रेनिंग पार्ट 6 है अगर आप इस चैनल पे नहीं हो और आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दू कि इस चैनल के अंदर आपको ट्रेनिंग दी जाती है अभी हमारे चैनल पे वेबसाइट मेकिंग ट्रेनिंग सिरीज चल रही है तो ये उसी ट्रेनिंग का हिस्सा है यानि के पार्ट 6 तो आज किस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने एक प्रोपर वेबसाइट बना ली है तो अब आप अपनी वेबसाइट से पैसे कैसे कमाऊगे तो पैसे कमाने के लिए आपको पता है Google Adsense का अप्रूवल चाहिए होता है तो अप्रूवल लेने के लिए क या क्या काम करने पढ़ेंगे कुछ मैं आपको ऐसी टिप्स दूँगा कुछ ऐसी ट्रिक दूँगा जिसको अगर आप फोलो करते हो तो 100 नहीं 1000 नहीं मैं लाख दफा कह सकता हूँ कि आपको आपकी वेबसाइट के लिए जरूर Google Adsense का प्रूवल मिल जाएगा तो यह मोट और क्या है यह टिप्स और ट्रिक जिसको फोलो करने के बाद Google Adsense का प्रूवल मिलेगा तो वीडियो को लास तक देखिए जानने के लिए तो प्लीज वीडियो अच्छी लगए तो लाइफ जरूर करना वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंस के साथ हैं चैनल को जरूर सब पर ने हो तो बैल बटन को सब्सक्राइब करने के बाद जरूर प्रेस करना उससे क्या होगा कि जब भी कोई वीडियो अप्लोड होगी तो आपको उस वीडियो को नोटिफकेशन मिलता रहेगा तो यहाँ पर वीडियो के शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिच करता हूँ कि अगर आप ही अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो नहीं किया हुआ क्योंकि Instagram पे मैं 24 गंटे online रहता हूँ active रहता हूँ और Instagram पे मैं daily अपनी photos वगारा upload करता रहता हूँ जैसे हमारे followers बढ़ जाएंगे तो मैं YouTube के बारे में जो update है या कोई भी question answer है आपके question answer का वहीं पे मैं reply दिया करूँगा क्योंकि मैं जादा वहीं पे active रहता हूँ तो please अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पे follow नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा और second update ये है कि अगर आपका कोई भी question है कोई भी आपने मुझे कोई भी बात करनी है कोई भी problem है तो आप मुझे comment box के अंदर अपना comments कर सकती हो अपना question कर सकती हो बहुत जलत क्योंने वीडियो आने वाली है तो क्योंने वीडियो के अंदर मैं आपके question का answer दूँगा तो लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि आपका जितना मर्जी लंबा question हो आप एक ही comments के अंदर अपने question को पूरा complete पूछो तो यहाँ पे हमारा main topic यह था आज का कि Google Adsense का approval कैसे लिया जाए अपनी website के लिए पैसे कमाने के लिए तो यहाँ पे Google Adsense का approval लेने के लिए number one tip number one tip यह है कि आप अगर अपनी website के लिए Google Adsense का approval लेना चाहते हो तो आपकी website को बने हुए maximum 6 महीने गुज़र जाने चाहिए अब 6 महीने क्यों गुज़रने चाहिए इसके उपर मैं आपको समझाना चाहूंगा देखे अगर हमें 6 महीने गुज़र चुके हैं website को बनाते हुए and हम अपनी website पे regular post upload करते हैं तो regular post upload करने के बाद 6 महीनों में शायद हमारे website पे 4000 या लाख से ज्यादा लोग आ चुकी हो यानि के traffic आ चुकी हो अगर इतनी traffic हमारे पास आ जाएगी इन 6 महीनों में तो हमारे chances बढ़ जाएंगे ताके असानी से हमें Google Adsense का approval मिल जाएगा अगर हमारे website को बने हुए दो महीने हुए है और post भी हमने बहुत कम लिखी है तो होड हम अपने Google Adsense के लिए apply करते हैं sign in button पे click करते हैं तो शायद कही ना कही हमें Google Adsense का approval ना मिले इसी के अंदर tip add करता चलूँ कि आप अपनी website का approval लेना चाहते हो तो इसके लिए आपकी website का domain name होना चाहिए domain name यानि www.azm.com तो आगे ये ना हो www.azm.blogpost.com blog post या किसी भी wordpress इसके आगे आगे आपको Google Adsense का approval नहीं मिलेगा इसमें भी मिल जाता है साल के लिए अब यहां पर second tip के बारे में बात करता हूँ trick के बारे में बात करता हूँ कि आपकी जो website का theme है वो responsible theme होना चाहिए accurate theme होना चाहिए and Google खुद कहता है कि अगर आपकी website का theme responsible नहीं होगा तो आपको approval नहीं मिलेगा तो responsible theme कहां से देना है उसके ओपर वीडियो बना रखी है जरूर जाके चेक कर लो चैनल को यहां पर ठल नमर पर tip के बारे में बात करता हूँ कि में आपकी website का contact us page, about us page, privacy page, home page यह page बनी होने चाहिए तो अगर यह page नहीं है तो आपकी website जो के Google essence के लिए approval नहीं मिलेगा आपको यानि कि इनके बगार आपको Google essence का approval नहीं मिलेगा यहां पर नमर फूर तो अब यहां पर नमर फूर tip के बारे में आपको बता दू कि आपकी website के उपर maximum 100-70 posts लिखी होनी चाहिए और हर एक posts 50-100 यानि 500 यानि कि 500 क्रैक्टर्स की होनी चाहिए हर एक post यानि कि अगर आपकी post 6-70 आप लिख लेते हो और हर एक post 500 क्रैक्टर्स की होगी 100 नहीं बलके मैं आपको 1000 दफा बता दूँ कि आपको जरूर approval मिल जाएगा आपकी website के लिए यहां पे इसी के अंदर मैं add करता हुआ चलूँ कि आगर आपकी website के उपर आपका जो social media handles है वह right, left, down, bottom यानि के bottom, top सब एक तरफ आपने social media handles दिये हुए है लोग confused है कि वह क्या करें तो इसे भी आपको जो के google essence का प्रूल नहीं मिलेगा तो अगर आपने social media handles अपनी website के अंदर देनी है तो आप एक जगह या right दे लो या left दे दो या उपर दे दो या नीचे दे दो यह ना हो कि आपकी website पे कुछ समझना है ऐसा नहीं होना चाहिए यह tips को ज़रूर follow करिए अब यहां पे last minute आपको देता चलू कि आपकी website के उपर traffic maximum ज्यादा हो ताकि ज्यादा traffic होगी तो google essence आपको प्रूल देगा traffic लाने के लिए आप अपनी post को facebook, instagram, whatsapp groups के अंदर share करो जैसे share करोगे traffic आएगी तो इसे क्या होगा कि आपको ज्यादा chances मिल चाहेंगे आपकी website के लिए कि आपको google essence का प्रूल मिल चाहेगा इसी के अंदर मैं add करता हुआ चलूँ कि आप अपनी website के ऊपर अगर कोई भी post लिखती हो तो वह English में होनी चाहिए यह बात ज्यादा तर लोग follow नहीं करते क्योंकि अगर आप post लिखती हो कोई भी post लिखती हो वह अगर English में नहीं लिखते तो google essence का approval नहीं मिलेगा तो English में लिखोगे तो English common हर किसी को समझ आ जएगी तो यह बहुत ज़्यादा जरूरी है अब आप यह कहोगे कि बहुत से लोगों ने उर्दू में post upload की होती है बट उन्हें google essence का approval मिला होता है वो कैसे देखें उन लोगों को पहले से google essence का approval मिला होता है किसी और website की थरू तो वो उन website के थरू अपनी दूसरी website के उपर advertisement लगा रहे होती हैं लेकिन अगर आप पहली दफ़ा google essence का approval लेना चाहती हो तो English में आपकी website जरूर होनी चाहिए हर post आपकी English में हो तो यह कुछ मोटी कमन लोग follow करते हो तो मैं कहता हूँ hundred नहीं thousand नहीं लाग दफा आप ट्राइ करो एक बार अगर आप ट्राइ करते हो तो आपको जरूर google essence का approval मिल जाएगा तो चले मिलते हैं नई वीडियो के साथ इस चैनल को जरूर subscribe कर लो और bell button को press करो क्यूंकि इस चैनल पर training दी जाती ह हैं जैसे ही website के training खतम होगी कोई और training शुरू करवा दी जाएगी उसी के साथ आपको YouTube पर कैसे काम करना है YouTube पर कैसे पैसे कमाने हैं उसके बारे में सिखाया बताया जाता है और उसी के साथ टैक वीडियो मिलती है हार अफ्टेमी एक टैक वीडियो इस चैनल पे मिलती रहे गे भरी मिलती है